सभी बंधुओं को मेरा शत शत प्रणाम। मैं श्रीदेवी हुगार बीदर, फिर से मैं आज आपके सामने मेरे कुछ वचनों को लेके आई हूँ। तो पहले मैं जो जगत के परमपिता परमात्मा स्वयं परमेश्वर जी को मेरा शत शत प्रणाम करती हूँ। और जगत के सारे जो भी है, जिन्होंने भी उस भगवान का संदेश हम तक पहुँचाया है, वो सभी महात्माओं को, शरणों को और संतों को, सूफियों को भी मेरा और एक बार मैं शत शत प्रणाम करते हुए आज मैं मेरे गांव में आ गई हूँ, थोड़ा वो लक्ष्मी जी का पूजा के लिए। इसके लिए थोड़ा सा एडजस्टमेंट करना है मुझे, इसके लिए थोड़े आगे पीछे होगा शायद, मुझे ऐसा लग रहा है, फिर भी मेरा कोशिश तो जारी रहेगा। तो आज मैं फिर से आपको जो मैंने कल बताया था कि जेडर दासी मैया जी का जो जीवन और संदेश और वो दोनों का जो पति पत्नी का जो रिश्ता कैसा होना चाहिए और वो रिश्ते निभाने के लिए हम क्या करना चाहिए। जो निभाना है वो बहुत बढ़िया बात है, रिश्ते जोड़ना बड़ी बात नहीं, लेकिन रिश्ते को निभाना है ना, वो बहुत बहुत बड़ी बात है। तो वो कैसा हम, एक मिनट, कैसा हम उसे निभाना, उसके लिए हमें क्या क्या करना है बोल के हमने कल सुना था। आज फिर से मैं और एक बहुत बढ़िया सा वचन, और सच्ची में ये वचन ऐसा है कि हमें जो आत्मविमर्श बोलते हैं हम कन्नड़ा में, तो अपने आप को ही हम क्वेश्चन करते हैं कि हम कैसे हैं, कौन से पोजीशन में हमारे थॉट्स चल रहे हैं, हम कितना स्वार्थी है या निस्वार्थी है, कितने सोशल माइंडेड है, कितने अपने आप पर ही हम सोचते हैं, ये सभी का जो आंसर है इस वचन में मिल जाता है। तो ये वचन ऐसा है कन्नड़ा में, ಇಳೆ ನಿಮ್ಮ ದಾನ, ಬೆಳೆ ನಿಮ್ಮ ದಾನ, ಸುಳಿದು ಸೂಸುವ ವಾಯು ನಿಮ್ಮ ದಾನ, ನಿಮ್ಮ ದಾನವನುಂಡು ಅನ್ಯರ ಹೊಗಳುವ ಕುನ್ನಿಗಳೇನೇ ನಂಬೆ ಕಾಣ ರಾಮನಾಥ। तो इसका मतलब ये है कि जो इड़े, इड़े मीन्स पूरा ये जो पृथ्वी है, हम जी रहे हैं पृथ्वी पर, ये पूरा पृथ्वी उस भगवान का दिया हुआ दान है। दान मीन्स एक बार दिया, उसके लिए वापस कुछ भी न मांगे, इसको दान बोलते हैं। तो हाँ, जहाँ पर हम जी रहे हैं ये भगवान का दिया हुआ बहुत बढ़िया दान है। और जहाँ पर हम जो खाना खा रहे खा रहे हैं, जो भी हमारे पास जो फसल उगता है, जो वो फसलों को हम क्या करते हैं, घर को लाते हैं, फिर पेट भर के खाना खाते हैं। जिस भूमि पर हम, जिस पृथ्वी पर हम जीवन बिता रहे हैं, वो भगवान का ही दान है। और जो खाना खा रहे हैं, शायद हम सोचते हैं कि जो खेत में काम करते हैं वही उगाते हैं, लेकिन वो उगाने वाली जो है वो भू माता है। ये माता बोलते हैं पृथ्वी को। जो पृथ्वी से हम जो भी लेते हैं और खाना खाते हैं और जिंदा रहते हैं, तो ये जो पृथ्वी का जो भी फसल उगता है वो फसल भी स्वयं परमात्मा का दान है। और वो दोनों ही नहीं, जो हवा चल रही है, अभी हम श्वासोश्वास हमारा चल रहा है, सांसों की जो आवन जावन है वो सिर्फ परमात्मा की इच्छा है। जब वो चाहे तब वो पकड़ लेता है। अभी बहुत बार ऐसे हम देखते हैं कि 20 साल में, 30 साल में हार्ट अटैक प्रॉब्लम हो जाता और कुछ एक्सीडेंट हो जाता, वो हो जाता, ये हो जाता। तो इसका मतलब ये है कि जब तक हम श्वास लेते हैं तब तक हम जिंदा रहते हैं, जब श्वास रुकी सब कुछ रुका। तो इसके इसके लिए बोलते हैं कि श्वासों पर ही विश्वास नहीं हमारा, लेकिन वो श्वास देने वाला जो हवा है, वो हवा को देने वाला, वायु को देने वाला स्वयं परमेश्वर है। लेकिन हम क्या करते हैं, बहुत बार हमें ऐसा लगता है कि छोटा, जब हम ऑफिस में जाते हैं कुछ सिग्नेचर के लिए हमें एक पेन चाहिए, तो हम क्या करते हैं, किसी के पास पास से एक पेन मांगते हैं, कृपया मुझे पेन दीजिए, थोड़ा सा सिग्नेचर करना है। तो ठीक है बोलकर एक मिनट के लिए वो पेन ले लेते हैं और एक सिग्नेचर करके वापस देते वक्त हम क्या करते हैं, ग्रैटिट्यूड करते हैं। तो इसका मतलब क्या है, Thank you बोलते हैं एक पेन के लिए, एक मिनट के काम के लिए जिन्होंने हमें थोड़ा सा हेल्प किया तो हम उनको क्या करते हैं, Thank you बोलते हैं। तो यहाँ पर जेडर दासी मैया जी बोलते हैं कि आप स्वयं इत, इतने बड़े पृथ्वी पर कुछ कहाँ पर भी एक दिन का भी फीस नहीं दिया है। आप सोचो, जहाँ जो पृथ्वी पर हम रहे हैं, हमें लगता है कि नहीं प्लॉट जो हो वो बिकते हैं, वो बिकने वाला, बिकाने वाला, लेने वाला सभी हमारे जैसे आदमी है, कभी हम भगवान को इतना फीस हम नहीं दिया है। और जो हम खाना खा रहे हैं, हमें ऐसा भी लगता है कि जो लेके आते हैं हमारे घर को, वो सभी का हम क्या करते हैं, पैसों से चुकता करते हैं, लेकिन पैसे कभी ज़मीन में नहीं उगते, सिर्फ फसल ही उगता है। तो उसकी कृपा से बहुत बार ऐसा हो जाता है कि अभी फसल आने वाला ही होता है, बहुत बाढ़ आ जाती है, तो वो जितना भी आता है उतना पूरा ख़त्म हो जाता है। इसके लिए जो भी चल रहा है जगत में उसके मर्जी के सिवा कुछ भी नहीं होता। इसके लिए अभी बहुत से बहुत टेंशन में, या मुझे ऐसा लगता है कि जो लोगों को देखते देखते बहुत नाराजी से बोलते हैं जेडर दासी मैया, ये इतना सब लेकर भी जो हवा है, हवा हम ले रहे हैं, यूज़ कर रहे हैं, पानी है, पानी को यूज़ कर रहे हैं, और जो पृथ्वी है, आकाश तत्व है, और आग है हमारे शरीर में ही 84 वेराइटीज का आग है। इतना सब देने के बाद भी हम एक बार भी भगवान को thank you नहीं बोलते। इसके लिए बहुत गुस्से से बोलते हैं कि ये जो thank you नहीं बोलता है उसे क्या बोलते हैं, कुन्नीगड़ो। कुन्नीगड़ो मीन्स जो कुत्ते का बच्चा होता है, बहुत छोटा सा बच्चा होता है, वो बच्चे को कुछ भी मालूम नहीं होता, लेकिन फिर भी वो क्या करता है, अपनी मालिक का हिफाजत करता है। कुछ चोर आ गए, कुछ ना कुछ थोड़ा सा भी आवाज आ गए तो वो कुत्ता क्या करता है, भौंकने को शुरू करता है और सारे पूरा जो फैमिली रहता है उनको सबको जगाता है और उनका क्या करता है, सिक्योरिटी पूरे तरह से देता है। लेकिन हम जो है उससे भी, उससे भी बहुत बहुत नीचे है। हमें इतना भी पता नहीं कि जो कुत्ता है मालिक का एक रोटी के लिए पूरा अपना रिश्ता निभाता है, लेकिन पूरे जिंदगी भर ये सब हम यूज़ करते हैं। इसके लिए मैं बहुत बार बोलती हूँ, हमारा जो बॉडी है 500 सी आर का बॉडी है, एक रुपये दो रुपये नहीं, फिर भी हम रोते रहते, वो नहीं ये नहीं। सिर्फ हमारे माइंड में क्या करते हैं, हम कमी कमजोरियां ही ढूंढते हैं, सिर्फ सिर्फ ना नहीं ना वो नहीं ये नहीं, जो लिस्ट है वो बहुत बढ़िया से लिखा है। लेकिन जेडर दासी मैया जी बोलते हैं कि जो जिसने दिया है उसे कुछ मत दो, कुछ मत दो, लेकिन एक thank you बराबर बोलो। इसके लिए बोलते हैं भगवान भावों का भूखा है। उस परमेश्वर को आज हमने घर में लक्ष्मी बिठाया, तो मैंने एक पोयम लिख के मैं फेसबुक पर डाली। पोयम में ये मेरा मतलब ये है कि बहुत बड़े श्रृंगार करके हम भगवान को अगर भक्ति करते तो वो प्रत्यक्ष होते कि नहीं, मुझे डाउट है। लेकिन जो गरीब हमारे घर के आगे आके बैठ, बैठा है, कुछ खाना, खाना देना है, उसे कुछ ना कुछ हेल्प करें तो उस दिन जरूर भगवान हमारे घर को आएंगे। इसके लिए बोलते हैं भगवान भावों का भूखा है। इसके लिए thank you, ये जो दो तीन शब्द है वो बहुत बढ़िया शब्द है। मुझे तो ऐसा लगता है कि वंडर, बहुत वंडरफुल वर्ड्स है वो। एक thank you और एक सॉरी, एक लव you, ये तीनों शब्द है ना वो बहुत बढ़िया शब्द है। किसे भी हम कुछ भी मदद मांगते हैं और मदद लेते हैं तो हम क्या करते हैं, उसको thank you बोलते हैं। तो रोज सुबह एक बार उस भगवान को thank you बोलो। मैं सच्ची में बोलती हूँ, आज हम अगर इतना पीसफुल से हम जिंदगी बिता रहे हैं, सब कुछ है हमारे पास, कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत हमसे छूट गया, वो गया सो गया, 99% तो हम ओके है। ये ओके जो हमारा लाइफ है उसे हम क्या करना है, भगवान को thank you बोलना है। तो मैं सभी को ये बोलना चाहती हूँ, एक thank you बहुत बड़ा काम करेगा। इसके लिए हम सुबह में जब हम ध्यान करते हैं तो सभी को thank you बोलते हैं, पूरे ब्रह्मांड को बोलते हैं, अपने शरीर को बोलते हैं, क्योंकि शरीर और हम दोनों अलग-अलग है, आत्मा और शरीर दोनों अलग-अलग है, दोनों एक नहीं हो सकते। लेकिन इस आत्मा के लिए ये शरीर भी बहुत कुछ हमें हेल्प कर रहा है, इसके लिए शरीर को भी thank you बोलना है।
और हमारे मन को हम क्या करते हैं, बहुत बार डांटते हैं, मन के हिसाब से नेगेटिविटी हमारे दिल में भरा हुआ है, दिमाग में हमारा मन ठीक नहीं, मन वैसा करता, मन ऐसा करता, लेकिन मन को संभालने का भी एक ट्रिक है। वो ट्रिक क्या है कि मन को कभी भी नेगेटिव से ज़्यादा उसका फ़ायदा बोलना चाहिए। तो अपने मन को अपने काबू में रखना है, इसके लिए मन को भी thank you बोलना है। इसके लिए सारी प्रकृति, अभी मैं आप आपसे बात कर रही हूँ, ये जो मोबाइल है ये भी मुझे बहुत हेल्प कर रहा है। आप सब देख रहे हैं, अगर आप नहीं देखते मैं कुछ भी नहीं कर सकती। इसके लिए हर कोई हमारे लिए जी रहा है, हमारे हमारे लिए बहुत कुछ कर रहा है। हम क्या करते हैं, हम हमारे लिए कोई भी नहीं करे। हमारे एक थॉट प्रोसेस है हमारे, क्या करते हैं हम जब इनिशियली कुछ ना कुछ करते तो सभी को thank you बोलते, लेकिन एक लेवल पर आ जाते हैं तभी क्या करते, कोई नहीं किया, मैंने खुद अपने दम पर किया, वो किया, वो ये किया, इसे बोलते हैं। लेकिन जो हमें प्रोत्साहन देते हैं, जो हमें हेल्प करते हैं, वो कुछ ना कुछ कुछ शब्दों में होंगे, कुछ वस्तुओं में होंगे। अगर शब्द भी नहीं, वस्तु भी नहीं, लेकिन वो चुप रहे, वो भी एक बहुत बढ़िया हेल्प है। बहुत बार ऐसा हो जाते है, चुप नहीं रहते तो बहुत दिक्कत होती है। इसके लिए घर के सभी फैमिली को भी हमें thank you बोलना है। ग्रैटिट्यूड इज़ मोस्ट इम्पॉर्टेंट. बहुत धन्यवाद, एक धन्यवाद बोल के आप देखिए सब कुछ बदलेगा। बहुत बार ऐसा हो जाता है कि हमारा और उनका कुछ ना कुछ उधर इधर हो जाता है, जब हम thank you बोलने को शुरू करते तो अपने आप वो सभी ठीक हो जाता है। इसके लिए ये ये जो वचन है, ये वचन का मैं सारांश ये बोलना चाहती हूँ, आज हमें जो कुछ भी मिला है, जो कुछ भी है, हर हर एक चीज़ है, हर एक चीज़ का देने वाला वो स्वयं भगवान ही है। शायद भगवान स्वयं प्रत्यक्ष होके हमें नहीं देगा, लेकिन उसके रूप में कई न कई रूप से हमारे आगे कोई आएगा और हमें वो देके जाएगा। तो इसका मतलब ये है कि हमारे पास जो भी है उसकी दया से है, उसकी कृपा से है, उससे ज़्यादा कुछ भी नहीं। अगर वो अगर एक बार एक सेकंड भी वो सोचे सोचेगा तो एक सेकंड में मेरे से सब कुछ छीन लेगा, हम मैं कुछ नहीं कर सकती। अभी कोरोना में आपने देखा कितने बड़े बड़े हस्ती हमारे साथ थे, वो सब चले गए। क्यों? उसकी मर्जी थी। तो आज हम जिंदा है तो उसकी मर्जी है कि हम थोड़ा और दिन रुके और थोड़ा कुछ ना कुछ इस सोशल के लिए, समाज के लिए, कुछ नहीं फैमिली के लिए।
ಏ ಬಾರ್ರೆ ಅವ್ರು ಬರ್ತಾರೆ ಐದು ನಿಮಿಷ
ಆಯ್ತು, ಬಂದ ಒಂದು ಐದು ನಿಮಿಷ.
ಅವ್ರು ಆರತಿ ಹಚ್ಚ
ಆ ಬಂದ ಬಂದ ಆಯ್ತಾಯ್ತು, ಓಕೆ, ಆಯ್ತಾಯ್ತು, ओके।
ಮತ್ತೆ ಬರ್ತೆ ಅಂತ ಒಂದು ಐದು ನಿಮಿಷ ಬಿಟ್ಟು ಬರ್ತೆ
तो कुछ ना कुछ करना चाहिए, इतना बोलते हुए आज मुझे थोड़ा मैं बिजी हूँ, उसके लिए आज का मेरा यहीं पर ही मेरा जो दो शब्द थे उसे मैं ख़त्म करना चाहती हूँ। कल से फिर आऊँगी।
हाँ हाँ अभी अभी थोड़े थोड़े।
Thank you, धन्यवाद।